So hello everyone, science MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि यहाँ पर आप ऑफिशियली नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, नर्सिंग वालों के लिए पावर सेक्टर से परमानेंट खुशखबरी यहाँ पे रहने वाली है, क्योंकि पावर सेक्टर से यहाँ पर स्टाफ नर्स पद के लिए परमानेंट भर्ती जारी हो चुकी है। पूरा अपडेट यहाँ पे आ चुका है कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी रहने वाली है और यहाँ पर एज लिमिट आपका क्या रखा गया है और सीधी भर्ती ये रहने वाली है। सबसे बड़ी बात है आयु सीमा, शैक्षणिक योग्यता, आवश्यक दस्तावेज और वेतन, पूरा अपडेट यहाँ पर आ चुका है। और इसी के साथ यहाँ पर चयन प्रक्रिया, जिसको आप सिलेक्शन प्रोसीजर बोलते हो, उसका भी अपडेट यहाँ पर आ चुका है। सीबीटी बेस आपका एग्जाम होगा, क्योंकि ये परमानेंट भर्ती है तो सीबीटी बेस एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा। फॉर्म का पीस यहाँ पर आ चुका है, ए टू जेड सारी जानकारी आ चुकी है और फॉर्म का वेबसाइट यहाँ पर आ चुका है। डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगाने हैं उसका लिस्ट यहाँ पर आ चुका है। तो चलिए वन बाय वन करके सभी को यहाँ पर समझ लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर टोटल 191 पोस्ट रहने वाली है, ठीक है, सभी कैटेगरी के लिए। जैसे कि इसमें अभियंता आ गया, ठीक है, और यहाँ पर संयंत्र सहायक आ गया, औषधि संयोजक आ गया और स्टाफ नर्स। तो यहाँ पर अगर हम कनिष्ठ अभियंता की बात करें तो टोटल 6 है और संयंत्र सहायक की यहाँ पर 83 पोस्ट है और यहाँ पर औषधि संयोजक की 57, जिसमें आपका संयंत्र सहायक इलेक्ट्रिकल आ गया, मैकेनिकल में 83 है और इलेक्ट्रिकल में 56 है। इसी के साथ अगर हम यहाँ पर देखें तो फार्मासिस्ट का ये देखिए 8 और स्टाफ नर्स का 14। कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि अनरिजर्व्ड का कितना रहने वाला है। तो आप जिस पोस्ट का देखना चाहते हो इसमें देख सकते हो, जैसे कि स्टाफ नर्स का 3 है, औषधि संयोजक का 3 है और यहाँ पर संयंत्र सहायक इलेक्ट्रिकल का 12 है और संयंत्र सहायक मैकेनिकल का यहाँ पर 19 है। इन वैकेंसी का जिक्र आप अपने रिलेटिव या फिर जो आपका फ्रेंड सर्कल है ना उनको भी बता सकते हैं, ताकि उनकी भी सरकारी नौकरी आपके साथ साथ लग जाए। अब यहाँ पर देखो S C, S T, O B C सभी का यहाँ पर आप देख सकते हो, क्लियर। तो ये नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर हमने क्लियर कर दिया। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं चयन प्रक्रिया, सिलेक्शन प्रोसीजर की। आवेदकों का पद चयन कंप्यूटर आधारित परीक्षा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। कंप्यूटर आधारित परीक्षा 100 अंकों की होगी, जिसमें प्रत्येक एक अंक का होगा क्वेश्चन। टोटल 100 नंबर का पेपर है, 100 ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का यहाँ पर रहने वाला है। कंप्यूटर आधारित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट आपकी तैयार की जाएगी। चयनित आवेदकों का यहाँ पर श्रेणीवार, वर्गवार विज्ञापित पदों के अनुपात में आवश्यकता अनुसार दस्तावेज़ सत्यापन हेतु आमंत्रित किया जाएगा। और भी यहाँ पर देख लेते हैं, कुछ अपडेट्स इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। जैसे कि फॉर्म का पीस तो कैटेगरी वाइज अलग अलग यहाँ पे रहने वाला है। जैसे कि अनरिजर्व का यहाँ पर रहेगा बारह सौ रुपये फॉर्म का पीस, और एस सी एस टी वालों का यहाँ पर रहेगा, ओबीसी वालों का रहेगा मात्र सिक्स हंड्रेड, छह सौ रुपये फॉर्म का पीस आपको देना होगा। आवेदन शुल्क नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। और भी यहाँ पर क्या क्या मेंशन किया हुआ है उनको देख लेते जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आवेदन कैसे करें, फॉर्म कैसे भरे, ये तो मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ से अभी आपको लाइव प्रूफ हम दिखा देंगे, क्योंकि यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट भी आ गया। इसके लिए एक लाइक तो बनता है। देखो M P P G C L dot M P dot government dot in, clear. चलिए बढ़ते आगे की ओर। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं एज लिमिट मिनिमम न्यूनतम की, कि कम से कम कितना होना चाहिए। तो देखो पद कोड वन के लिए यहाँ पर कम से कम आपका होना चाहिए इक्कीस वर्ष, और पद code two three four five six seven के लिए होना चाहिए यहाँ पर न्यूनतम अठारह वर्ष। तो अलग अलग पद कोड के लिए अलग अलग यहाँ पर एज लिमिट रखा गया है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर अधिकतम मैक्सिमम कितना होना चाहिए, तो वो भी देख लो आप अलग अलग पोस्ट के लिए। जैसे कि पुरुष आवेदक के लिए फोर्टी, महिला के लिए फोर्टी फाइव, है ना, ये यहाँ पर अलग अलग रखा गया है, ये देख लो आप। तो एज लिमिट में कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली, क्योंकि एज में आपको रिलैक्सेशन जो मिलने वाला है। अब आप यहाँ पे सोच रहे होंगे कि सर ये जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा तो क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी या नहीं होगी? तो आपके लिए खुशी की बात है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली। अब तो सिलेक्शन पक्का है आप लोगों का। तो ये सिलेबस भी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसा कि ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, ऑब्वियसली बात है, आ चुका है अपडेट, और सीबीटी होगा। इसके अलावा सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे, ठीक है। परीक्षा में पिचहत्तर परसेंट संबंधित विषय पर आधारित होंगे, यानी कि नर्सिंग के जो आपने कॉलेज में पढ़ाई की first year, second year, third year, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। शेष ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके सामान्य ज्ञान, जीके, अभिरुचि, तार्किक योग्यता, रीजनिंग वगैरह से क्वेश्चन बनेंगे। देखो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इत्यादि से बनेंगे। तो अच्छी बात है, इतना सा तो जीके नर्सिंग वालों का रहता ही है कि वो कर पाएँगे पेपर को। परीक्षा की अवधि दो घंटे की रहेगी। परीक्षा में अभ्यर्थी द्वारा दिए गए गलत उत्तर का नकारात्मक नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। ये लाइन देख रहे हो आप, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। क्लियर। कंप्यूटर आधारित परीक्षा का प्रश्न अंग्रेजी और हिंदी में होगा आपका पेपर, हिंदी और इंग्लिश में। तो ये भी अच्छी बात है, इसके लिए भी देखो लाइक तो बनता है अगर नहीं किया है तो।
अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये पावर सेक्टर की तो है, लेकिन जॉब लोकेशन कहाँ पे रहेगा, कौन से पावर सेक्टर की वैकेंसी है, तो चलो वो भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन देखो आप, Madhya Pradesh power generating company limited की तरफ से नोटिफिकेशन आया है, जबलपुर। तो आपका जो जॉब लोकेशन है वो मध्य प्रदेश में ही रहने वाला है। Madhya Pradesh power generating company की तरफ से आया है, ये सीधी भर्ती है, क्योंकि यहाँ पर रिक्वायरमेंट है काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए। तो यहाँ पर पद का नाम पाली रसायनज्ञ, कनिष्ठ अभियंता, यानी कि बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है यहाँ पे। अब मान लो यहाँ पर अगर हम देखें जैसे कि पद कोड सिक्स सेवन केवल पुरुष उम्मीदवार, तो यहाँ पर पद कोड आपको देखना होगा सिक्स सेवन वाला, ये वाला। बाकी हर जगह गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर फॉर्म कब से भरना है, तो देखो फॉर्म आपका स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन आवेदन पोर्टल पर दो अप्रैल को, दो अप्रैल को स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर देखो तीस अप्रैल 2024, 30 अप्रैल 2024 को यहाँ पर होने वाला है लास्ट डेट। तो ये डेट आप ध्यान रखना, ये अप्रैल में आपका फॉर्म लिंक एक्टिवेट होने वाला है। वो तो आपको मिल ही जाएगा क्योंकि आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस जो कर रखा है। अब यहाँ पर आगे इन्होंने मेंशन किया है कि किसके लिए कौन अप्लाई कर सकता है, ये अलग-अलग है, सबके लिए अलग-अलग योग्यता यहाँ पर है। जैसे औषधि संयोजन के लिए, फार्मासिस्ट के लिए ये वाली योग्यता होना चाहिए कि टेन प्लस टू होना चाहिए, है ना, फार्मेसी का डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। इसी प्रकार स्टाफ नर्स के लिए जो योग्यता यहाँ पर मांगी है वो मांगी है कि भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षा मंडल से टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान से उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी कि आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर देखें तो बीएससी नर्सिंग अथवा जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी, या तो आपका बीएस नर्सिंग होना चाहिए या फिर जीएनएम होना चाहिए, इनमें से आपका कंप्लीट होना चाहिए। क्लियर। फिर आता है यहाँ पर देखो अनारक्षित एवं मध्य प्रदेश के मूल निवासी अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हेतु न्यूनतम पैंसठ परसेंट अंक यहाँ पर, ये देखिए पूरा अपडेट आ गया, ये कम से कम योग्यता। अन आरक्षित एवं मध्य प्रदेश के मूल निवासी अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हेतु न्यूनतम पैंसठ परसेंट। पूर्ववर्ती मध्य प्रदेश राज्य मंडल की उत्तरवर्ती कंपनियों में कार्यरत जो कर्मी के साठ परसेंट उनके लिए, जो पहले कार्यरत है ना उनका तो कम है। मध्य प्रदेश के मूल निवासी अनुसूचित जाति, जनजाति, आर्थिक रूप से कमजोर दिव्यांगजन अभ्यर्थी हेतु न्यूनतम पचपन परसेंट अंकों का।
यहाँ पर इतना सा रखा गया है, ये देखिए। उपयुक्त के साथ मध्य प्रदेश नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग से पंजीकरण होना चाहिए। तो यहाँ पर आपका एमपी नर्सिंग से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। लेकिन आप बोलेंगे सर हम तो राजस्थान के हैं, हम तो यूपी के हैं, हम तो दिल्ली के हैं, तो हम क्या करें? तो देखो रजिस्ट्रेशन चेंज भी हो जाता है, अगर नहीं भी होता है ना तो आप लोगों को पता ही है नर्सिंग की काफ़ी वैकेंसी निकलती है, बहुत ही जल्द आपके राजस्थान में भी निकल जाएगी, आपके यूपी में भी अपडेट आ जाएगा। और मैं तो कहता हूँ हमारे पास न्यूज़ तो आ गया और आपके लिए वैकेंसी भी आ जाएगी राजस्थान से भी। बाकी देखो रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हो चेंज, ठीक है ना। जिनको पता नहीं है तो कमेंट कर देना, हो जाता है, तो फिर अप्लाई कर सकते हो। चलिए ऑफिशियली भी मैं आपको दिखा देता हूँ वेबसाइट पे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये इसका ऑफिशियल साइट रहने वाला है। ये देखिए एमपी पावर जनरेटिंग कंपनी, और ये रहा आपका नोटिफिकेशन ग्यारह तिरपन, ये रहा डायरेक्ट रिक्वायरमेंट वेरियस पोस्ट। तो ये अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ गया। ये इसलिए दिखाया ताकि आपको विश्वास हो, आपको यकीन हो। और ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ मैं अभी, ये देखो रिफ्रेश करके भी दिखा दूँ, ठीक है ना। तो इसका पीडीएफ वगैरह सब टेलीग्राम पर डाल देंगे। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, टेलीग्राम को फॉलो कर लेना। ये है MKS bro five Telegram channel, right, और लिंक दे ही रखा है डिस्क्रिप्शन में। चलो और भी यहाँ पर देख लेते हैं, इस नाम से भी आप सर्च कर सकते हो। और देख लो यहाँ पर पूरे पीडीएफ हमने डाल रखे हैं, जो भी अपडेट आता है नर्सिंग का यहाँ पर आपको मिल जाता है।